Hello student, welcome to Success Mantra Education. मेरा नाम है राजेश कुमार और स्वागत है आप सभी का हमारे फ्री वीडियो कोचिंग क्लासेस जिसका टारगेट है SSC CGL 2017 exam. So guys, जो आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है how to find the values of some trigonometric identities of some specific angles. Clear? तो आज हम जैसे होता है कि sine 250, secant 270 degree, clear, इस टाइप के जो स्पेसिफिक एंगल होते हैं इनकी वैल्यूज़ अगर आपसे एग्जाम में पूछ ली जाए तो आप कुछ ही समय के अंदर इनकी वैल्यूज़ को कैसे कैलकुलेट करोगे, यही आज इस वीडियो का टॉपिक है। जो नए व्यूअर्स हैं इस चैनल के वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, अगर उन्होंने चैनल को subscribe नहीं किया तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप SSC CGL 2017 exam की तैयारी करना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कीजिए। तो चलिए गाइज शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। आज हम देखेंगे कि जो आपके ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हैं इसमें पूछे जाने वाले स्पेसिफिक एंगल्स होते हैं like 250, sine 250, tangent 150, clear. तो इस टाइप के अगर आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो हम एग्जाम में उसे कैसे सॉल्व करेंगे, क्लियर। तो इनको सॉल्व करने से पहले आपको कुछ बेसिक टर्म्स होती हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की, वो आपको पता होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखता हूँ sine 90 plus theta plus minus theta, तो ये होता है आपका कोस थीटा के बराबर, क्लियर। और आपका कोस 90 प्लस थीटा होता है आपका माइनस साइन थीटा के बराबर, और आपका कोस 90 प्लस थीटा होता है आपका साइन थीटा के बराबर, क्लियर। अगर यहाँ पर आप देखें कि हमने जब साइन को लिया 90 प्लस माइनस थीटा लिया तो आपका जो वैल्यू आई वो हमेशा पॉजिटिव रही, लेकिन जब हमने कोस के फंक्शन को लिया 90 प्लस थीटा में तो उसकी वैल्यू क्या होगी, माइनस साइन थीटा हो गई, कोस से साइन चेंज हो गया। और जब हमने उसकी 90 माइनस थीटा ली तो आपकी जो वैल्यू है वो साइन थीटा हो गई, क्लियर। तो ये पॉजिटिव और यहाँ पे नेगेटिव और यहाँ पे पॉजिटिव, क्लियर। ये डिफरेंस क्यों आया, इस डिफरेंस को समझने के लिए आपको टेंथ क्लास याद करनी होगी कि आप जब टेंथ क्लास में थे तो हमें सिखाया गया था कि चार क्वाड्रेंट होते हैं हमारे, क्लियर? चार क्वाड्रेंट होते हैं हमारे, ये होता है हमारा वाई एक्सिस और ये होता है हमारा वाई नेगेटिव और ये होता है आपका एक्स एक्सिस और ये होता है हमारा एक्स नेगेटिव। क्लियर? और ये होता है आपका first quadrant, second, third and fourth. Clear? So जब हम ट्रिग्नोमेट्रिक चैप्टर शुरू करते थे तो हमें एक चीज़ सिखाई जाती थी क्या, कि after school to college, after school to college. Clear? So यहाँ पे आफ्टर का मतलब क्या होता था, ऑल, और स्कूल का मतलब एस, इसका क्या मतलब होता था, साइन, और टी का मतलब क्या होता था आपका टेन, और सी का मतलब क्या होता था आपका कोस। क्लियर? इनका क्या मतलब हुआ कि जो आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट यानी कि आपका जीरो से लेके जीरो से लेके नाइन्टी तक, जीरो से लेके आपका नाइन्टी तक फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा। क्लियर? और नाइन्टी से लेके आपका वन एट्टी तक आपका सेकंड क्वाड्रेंट होगा। क्लियर? इसी तरह वन एट्टी से टू सेवेंटी तक आपका थर्ड क्वाड्रेंट होगा और टू सेवेंटी से आपका थ्री सिक्सटी तक फोर्थ क्वाड्रेंट होगा। क्लियर? क्लियर? अब इसका क्या मतलब हुआ कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपके जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होंगे, क्लियर, उन सभी की वैल्यू क्या होती है, पॉजिटिव रहती है। क्यों? क्योंकि आपका जो फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है उसमें आपके एक्स कोऑर्डिनेट और आपके वाई कोऑर्डिनेट क्या होते हैं, दोनों क्या होते हैं, पॉजिटिव। क्लियर? तो आपके जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होंगे आपके फर्स्ट क्वाड्रेंट में वो सभी क्या रहते हैं, पॉजिटिव। क्लियर? बट हम सेकंड क्वाड्रेंट की बात करें तो उसके अंदर आपका जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है वो नेगेटिव में होता है और वाई कोऑर्डिनेट होता है आपका वो पॉजिटिव में होता है। क्लियर? तो इसलिए आपका सेकंड क्वाड्रेंट में जो साइन फंक्शन होता है और साइन का इन्वर्स क्या होता है, कोसिकेंट। साइन का इन्वर्स क्या होता है, कोसिकेंट। तो ये दोनों आपके पॉजिटिव रहते हैं और बाकी सारे नेगेटिव रहते हैं। क्लियर? अब आ जाइए इस फंक्शन पर। क्लियर? यहाँ पे हमने क्या देखा था कि कोस 90 प्लस थीटा। क्लियर? जब कोस 90 प्लस थीटा की बात होगी तो जीरो से लेके 90 तक तो फर्स्ट क्वाड्रेंट हो गया, और 90 प्लस थीटा यानी कि हम सेकंड क्वाड्रेंट में जंप कर गए, और सेकंड क्वाड्रेंट में आपने देखा कि यहाँ पर साइन और कोसेक ही पॉजिटिव होते हैं। क्लियर? तो यहाँ पे जो कोस होगा आपका क्या होता है, नेगेटिव होता है, तो इसलिए आपका कोस 90 प्लस थीटा किसमें चेंज हो गया, माइनस साइन थीटा में। क्लियर? और आपका कोस 90 माइनस थीटा यानी कि 90 90 माइनस थीटा हम करेंगे तो हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही आएंगे वापस। तो आपके फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपको पता है कि आपके जितनी भी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज होती हैं जो आपकी, वो सारी क्या होती हैं, फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होती हैं, इसलिए आपका कोस 90 माइनस थीटा हो गया आपका साइन थीटा। क्लियर। अब मैं बात करूं अगर, लेकिन जब हम बात करते हैं साइन 180 प्लस थीटा तो वो होता है आपका माइनस साइन थीटा, और जो हम बात करते हैं साइन 180 माइनस थीटा तब आपका वेरिएशन होता है साइन थीटा में। क्लियर। ये वेरिएशन होता क्यों है, इस वेरिएशन को समझने के लिए आपको साइन, कोसाइन और टेंजेंट के ग्राफ पता होने चाहिए। क्लियर। कैसे, मैं बताता हूं आपको। तो सबसे पहले बात हम करते हैं साइन ग्राफ की। क्लियर। अगर हम साइन को, साइन की वैल्यू को ग्राफ पे प्लॉट करें, क्लियर, ये आपका हो गया ज़ीरो और ये हो गया आपका वन और ये हो गया आपका माइनस वन। क्लियर। और ये हो गया आपका पाई बाई टू और ये हो गया आपका पाई और ये हो गया आपका थ्री पाई बाई टू और ये हो गया आपका टू पाई। क्लियर। क्लियर। अब आपको पता है कि जो आपकी साइन ज़ीरो होता है, क्लियर, साइन ज़ीरो क्या होता है, ज़ीरो, और आपका जो साइन 90 होता है वो क्या होता है, वन। यानी कि तो आपका ग्राफ क्या होगा साइन का, वो ज़ीरो से शुरू होगा और कहाँ तक जाएगा, ज़ीरो से लेकर 90 तक, वन तक जाएगा। क्लियर। 90 तक कहाँ तक जाएगा, वन तक जाएगा। क्लियर। अब आपको पता है कि जो आपका साइन 180 की वैल्यू होती है वो क्या होती है, ज़ीरो। क्लियर। जो साइन 180 की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो। तो अब हमें 90 से 180 की तरफ मूव करना, मूव करना है, यानी कि पाई बाई टू से 180 की तरफ मूव करना है, यानी कि हम हमारी पाई बाई टू यानी कि 90 पे वैल्यू क्या है, वन, और 180 पे आके क्या हो जाती है, ज़ीरो, यानी कि अब हमारा ग्राफ क्या होगा, डिक्रीज होगा। क्लियर। तो ये आ गया हमारा ज़ीरो डिग्री पे। क्लियर। ये आ गया आपका ज़ीरो डिग्री पे। अब आपको पता है कि जो आपका sin270 होता है, क्लियर, साइन 270 होता है, वो होता है आपका माइनस वन के बराबर। क्लियर। वो होता है आपका माइनस वन के बराबर। क्लियर। और यहाँ पे वैल्यू क्या हो गई, ज़ीरो। तो जब हम 180 से 270 की तरफ जाएंगे तो हमारी वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव। तो यानी कि अब हमारा ग्राफ कहाँ जाएगा, नीचे की तरफ। तो अब हमारा ग्राफ कहाँ जाएगा, नीचे की तरफ। क्लियर। ये हो गया 270, यहाँ पे जो वैल्यू है आपकी वो क्या है, माइनस वन। क्लियर। अब जब हम थ्री पाई बाई टू से टू पाई की तरफ जाएंगे, यानी कि 270 डिग्री से 360 की तरफ जाएंगे, आपको पता है कि sine n pi, sine एन पाई हमेशा क्या होता है आपका ज़ीरो। क्लियर। एन की वैल्यू आप कुछ भी रखो, एक रखो, sine pi zero, sine two pi zero, sine three pi zero. तो साइन टू पाई की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो, यानी कि अब हमारा ग्राफ फिर इंक्रीज होगा तो कितनी की तरफ जाएगा, ज़ीरो की तरफ। क्लियर। तो अब फिर हमारा जो ये फंक्शन होगा टू पाई से फिर दोबारा रिपीट होगा। क्लियर। तो जो साइन का ग्राफ होता है आपका वो टू पाई पीरियोडिक होता है कि टू पाई के बाद आपका दोबारा से फिर जैसे यहाँ से ग्राफ शुरू हुआ है, क्लियर, तो दोबारा से ग्राफ आपका शुरू हो जाता है साइन ग्राफ। सो अब देखिए आप यहाँ पे इन वैल्यूज़ को देखिए आप ग्राफ में ज़ीरो से लेके नाइन्टी तक, क्लियर, ज़ीरो से लेके नाइन्टी तक हम कौन से क्वाड्रेंट में होते हैं, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ये देखिए आपकी वैल्यू क्या है, साइन की पॉजिटिव है। क्लियर। और 90 से आप 180 में कौन से क्वाड्रेंट में होते हैं, सेकंड सेकंड क्वाड्रेंट में। और आपको पता है सेकंड क्वाड्रेंट में आपका साइन और कोसेक क्या होते हैं, पॉजिटिव। यहाँ देखिए आप ग्राफ में 90 से 180 में आपकी जो वैल्यू क्या है, पॉजिटिव। क्लियर। और जब हम 180 से 270 की तरफ जाते हैं, 180 से 270 मतलब कि हम थर्ड क्वाड्रेंट में आ गए, और आपको पता है थर्ड क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव होता है, टेंजेंट। तो आपका साइन क्या होगा, नेगेटिव। तो देखिए आपके यहाँ पर जो वैल्यू है वो क्या हो गई, माइनस में। क्लियर। और फिर आपका 270 से हम 360 की तरफ जाएंगे, फिर हम कौन से क्वाड्रेंट में जाएंगे, फोर्थ। फोर्थ में आपका पॉजिटिव कौन होता है, कोस। क्लियर। तो यहाँ पर फिर आपकी जो वैल्यू होगी साइन की वो क्या है, नेगेटिव। क्लियर। तो जब हम टू पाई से दोबारा ग्राफ शुरू करेंगे तो फिर ग्राफ आपका वैसे ही बनेगा जैसा हमने ज़ीरो से शुरू किया था। क्लियर। क्लियर। तो इसीलिए अब यहाँ से देखिए आप ज़ीरो से लेके नाइन्टी तक और नाइन्टी से लेके वन एट्टी तक जो आपकी वैल्यू वेरी की वेरी करी साइन की, ज़ीरो से लेके नाइन्टी तक और नाइन्टी से लेके वन एट्टी तक आपकी वैल्यू क्या करी, वेरी करी। और यहाँ पर देखिए वन एट्टी पे आके क्या हो गई वो, ज़ीरो। क्लियर। वन एट्टी पे आके क्या हो गई, ज़ीरो। और यहाँ पे देखिए आपकी टू सेवेंटी, तो टू सेवेंटी के बाद आपकी वैल्यू वेरी करी और टू सेवेंटी, वन एट्टी के बाद वन एट्टी से लेके टू सेवेंटी तक आपकी वैल्यू वेरी करी और टू सेवेंटी से लेके थ्री सिक्सटी तक आपकी वैल्यू वेरी करी। क्लियर। तो जो आपका साइन फंक्शन होगा वो नाइन्टी और टू सेवेंटी पे चेंज होगा। यहाँ पे देखिए आपका sine ninety plus minus theta आपका क्या होगा, कोस थीटा, और sine two seventy plus theta, sine two seventy plus theta यानी कि हम टू सेवेंटी आपका ये हो गया, टू सेवेंटी प्लस थीटा हम फोर्थ क्वाड्रेंट में चले गए तो आपका साइन क्या हो गया, नेगेटिव, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका कोस थीटा। क्लियर। और इसी तरह अगर यहाँ पर माइनस होता sine two seventy minus theta तो हम कौन से क्वाड्रेंट में आ जाते, थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड क्वाड्रेंट में फिर हमारा साइन क्या होता है, नेगेटिव होता है, तो हम इसे क्या लिखते फिर, Minus cos theta. Clear? तो अगर हम कोस के ग्राफ की बात करें तो अगर हम कोस के ग्राफ को प्लॉट करें, क्लियर, तो ये ज़ीरो पाई बाई टू, ये हो गया आपका पाई, और ये हो गया आपका थ्री पाई बाई टू, और ये हो गया आपका टू पाई। तो अब आपका जो कोस ज़ीरो होता है, क्लियर, जो आपकी कोस ज़ीरो होता है, ज़ीरो डिग्री, उसकी वैल्यू क्या होती है? वन। क्लियर, कोस ज़ीरो डिग्री की वैल्यू क्या होती है? वन। तो जो हमारा ग्राफ शुरू होगा वो कहाँ से शुरू होगा हमारा? वन से। क्लियर, तो जो आपका ग्राफ वन से शुरू होगा और आपको पता है कि हमें ज़ीरो से लेके कहाँ तक जाना है, नाइन्टी डिग्री तक। और आपको ये पता है कि जो आपके कोस नाइन्टी की वैल्यू होती है वो क्या होती है? ज़ीरो डिग्री, यानी कि आपका ज़ीरो से नाइन्टी तक आपका जो ग्राफ होगा वो ऐसे डिक्रीज करेगा। क्लियर, क्लियर। और आपको पता है कि जो आपका कोस 180 डिग्री होता है, कोस 180 डिग्री वो क्या होता है आपका माइनस वन। तो अब आपका ग्राफ कहाँ से कहाँ जाएगा? ज़ीरो से माइनस वन तक, कहाँ तक? पाई तक। क्लियर, ये आपका माइनस वन, यहाँ पे आपका ये ग्राफ ज़ीरो से माइनस वन। क्लियर, अब आपको पता है कि जो आपका कोस 270 डिग्री होता है वो क्या होता है? ज़ीरो। जो आपका कोस 270 डिग्री होता है वो क्या होता है? ज़ीरो। तो फिर आपका ग्राफ ऐसे जाएगा 270 की तरफ। क्लियर, अब आपको पता है कि जो आपका कोस टू पाई होता है, क्लियर, जो आपका कोस टू पाई होता है वो किसके बराबर होता है? आपका वन के बराबर। तो फिर आपका जो ग्राफ ऐसे जाएगा, इंक्रीज होगा। क्लियर, अब देखिए ये जो ग्राफ होगा आपका साइन का, सॉरी वैसे तो ये एग्जैक्टली कर्व होता है एक, हमसे ठीक से बना नहीं, कोई बात नहीं। तो ज़ीरो से लेके 90 तक आपकी वैल्यू डिक्रीज हुई, फिर आप 90 से 180 की तरफ गए तो आपकी वैल्यू क्या हो गई? माइनस वन हो गई। तो आप 180 से 270 की तरफ गए तो आपकी वैल्यू इंक्रीज हुई। क्लियर, तो 270 पे आके ज़ीरो हो गई, तो फिर आपकी वैल्यू यहाँ से इंक्रीज होगी टू पाई तक, फिर आगे वो क्या हो जाएगी वहाँ, यहाँ पर आकर वो वन। क्लियर, तो जो आपका कोस का ग्राफ भी होता है, कोस कोसाइन ग्राफ आपका, वो भी क्या होता है? टू पाई के बाद, वो भी टू पाई पीरियोडिक होता है, मतलब कि वो टू पाई वैल्यू के बाद आप खुद को ग्राफ क्या करता है, रिपीट करता है। क्लियर, अब आता है आपका टेंजेंट ग्राफ। क्लियर, अब आता है आपका टेंजेंट ग्राफ। क्लियर, अब टेंजेंट ग्राफ कैसे बनाएंगे हम? आपको पता है कि जो टेंजेंट ग्राफ आपकी जो टेंजेंट किसके बराबर होता है आपका, जो आपका टेंजेंट होता है वो किसके बराबर होता है, साइन थीटा बटे कोस थीटा के बराबर। क्लियर। तो कोस अगर हम ज़ीरो से वैल्यू शुरू करें, ज़ीरो डिग्री से, तो कोस ज़ीरो आपका वन होता है और साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है। क्लियर। तो आपकी कोस टेन ज़ीरो की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो। तो हम ज़ीरो से अपना ग्राफ शुरू करेंगे। अब उसके बाद हमें कहाँ तक जाना है, पाई बाई टू तक। क्लियर। ये आपकी पाई बाई टू की वैल्यू हो गई। क्लियर। अब 90 डिग्री में कोस 90 आपका क्या होता है, ज़ीरो, और साइन 90 क्या होता है, वन। देखिए अब इसके फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर में क्या आ गई, ज़ीरो, तो ये वैल्यू क्या होती है, इन्फिनिटी, अनडिफाइंड। तो इसको ग्राफ पे हम कैसे शो करेंगे, तो आपका ग्राफ ऐसे आएगा इस कर्व में, और यहाँ पे आके आपका ग्राफ क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। क्लियर। आपका ग्राफ यहाँ, यहाँ पे आके क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। अब अगर आप 90 से 180 की बात करो तो आपका जो कोस 180 क्या होता है, माइनस वन, और साइन 180 क्या होता है, ज़ीरो। तो आपका ये वैल्यू क्या हो गई, ज़ीरो। तो आपका पाई बाई टू से फिर हम ग्राफ बनाएंगे आपका 180 के लिए, तब क्या होगा, हमारा ग्राफ यहाँ से शुरू होगा और हमें पता है कि 180 पे जाके क्या हो जाएगा, ज़ीरो। तो फिर आपका ग्राफ कैसा बनेगा, ऐसा। क्लियर। अब फिर ये फंक्शन आपको क्या करेगा, पाई के बाद फिर ये रिपीट करेगा। क्लियर। तो जो आपके साइन और कोसाइन के ग्राफ होते हैं वो पीरियोडिक होते हैं टू पाई पर, और जो आपका टेंजेंट का ग्राफ होता है वो पीरियोडिक होता है पाई पर। क्लियर। अब देखिए इस ग्राफ में देखिए आप जीरो से लेके पाई बाई टू कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहे हैं हम, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। क्लियर। फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपके सारे एंगल पॉजिटिव होते हैं, और पाई बाई टू से पाई यानी कि सेकंड क्वाड्रेंट में आ गए। सेकंड क्वाड्रेंट में हमारा जो कोस होगा वो नेगेटिव होगा, तो यहाँ पे देखिए नेगेटिव में चलेगा ग्राफ आपका। फिर आपका पाई से लेके 270 डिग्री तक हम थर्ड क्वाड्रेंट में आएंगे। क्लियर। थर्ड क्वाड्रेंट में आपका कोस नेगेटिव होगा, यहाँ पर भी देखिए आपकी वैल्यू क्या है, नेगेटिव है। अब हम थर्ड से फोर्थ क्वाड्रेंट की तरफ जाएंगे, 270 से 360 की तरफ जाएंगे, तब अब आप, आपका ग्राफ क्या करेगा, पॉजिटिव वैल्यू शो करेगा। और क्योंकि जो आपका कोस होता है वो फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है, पॉजिटिव होता है। क्लियर। क्लियर है, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन जो कि SSC C H S L exam में पूछे जा रहे हैं आपसे बार बार, और आने वाले जितने भी SSC के एग्ज़ाम होंगे इस टाइप के अगर आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आप इन क्वेश्चनों को कुछ ही समय में कैसे कर दोगे। क्लियर। तो क्वेश्चन करने से पहले एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं हमने अभी तक क्या किया है।
तो चलिए <clears throat> एक रिवीजन कर लेते हैं हम कि जो आपका साइन 90 प्लस थीटा होता है वो कोस थीटा के बराबर होता है, साइन 90 माइनस थीटा होता है वो भी आपका कोस थीटा के बराबर होता है। क्लियर। लेकिन जब हम कोस की बात करेंगे, आपका कोस 90 प्लस थीटा क्या होता है, माइनस साइन थीटा। क्यों होता है? क्योंकि जो आपका कोस 90 प्लस थीटा की बात होगी तो हम कौन से क्वाड्रेंट में जंप कर गए, सेकंड क्वाड्रेंट में। और आपको सेकंड क्वाड्रेंट में पता है कि साइन और कोसेक ही पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारे जो आइडेंटिटी होती हैं वो सारी नेगेटिव होती हैं, इसलिए यहाँ पर क्या हो गया, माइनस साइन थीटा। और आपका कोस 90 माइनस थीटा यानी कि कोस 90 माइनस थीटा हम वापस से फर्स्ट क्वाड्रेंट में चले गए और आपको पता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक्स और वाई एक्सिस के कोऑर्डिनेट दोनों के पॉजिटिव होते हैं, तो जो आपके सभी आइडेंटिटी होती हैं जो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगी वो क्या होती है, पॉजिटिव। तो आपका कोस 90 माइनस थीटा क्या हो गया, साइन थीटा। क्लियर। लेकिन जब बात आएगी tangent 90 plus theta, tangent 90 plus theta यानी कि हम सेकंड क्वाड्रेंट में जंप कर गए। क्लियर। तो जो आपका सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसेक होगा तो यहाँ पे माइनस कोट हो गया। जब हम बात करेंगे 90 माइनस थीटा तो हम वापस से फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गए और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी पॉजिटिव होते हैं, तो आपका ये हो गया कॉट थीटा। क्लियर। तो देखिए जो आपका टेंजेंट से कोट से साइन का कोस में, क्लियर, ये जो आपका चेंज होगा, क्लियर, ये जो आपका चेंज होगा साइन से कोस में, टेंजेंट से कोट में, या कोट से टेंजेंट में, सीकेंट से कोसेक में, कोसेक से आपका सीकेंट में, तो ये हमेशा आपका एक तो एंगल 90 डिग्री के लिए प्लस जो 90 डिग्री के आगे ओड मल्टीपल होंगे, फॉर एग्जांपल ओड मल्टीपल ये 90 हो गया प्लस 270 हो गया, 450 डिग्री हो गया। तो जब आपके ये एंगल दिए गए होंगे, जैसे भी यहाँ पे दे रखा है 90 दे रखा है, यहाँ पे 270 दे रखा है, तो आपके देखिए साइन कोस में चेंज हो रहा है, टेंजेंट कोट में चेंज हो रहा है। तो ये आपका चेंज कब होगा, जब आपके एंगल 90, 270, 450 या फिर मैं ये कहूँ कि 90 के ओड मल्टीपल दिए गए होंगे। क्लियर। और अगर आपके इवन मल्टीपल दिए होंगे लाइक 180 डिग्री, 360 डिग्री, 540 डिग्री, तब आपका कोई चेंज नहीं होगा। सपोज यहाँ पे देखिए आप cos 180 plus theta, clear, cos का हमने क्या लिखा है, same as it is cos, बस साइन चेंज हुआ है। साइन आपको पता है क्यों चेंज होता है कि कोस 180 प्लस थीटा, तो हम कौन से क्वाड्रेंट में चले गए, थर्ड क्वाड्रेंट में, और थर्ड क्वाड्रेंट में टेंजेंट और कोट ही आपके पॉजिटिव होते हैं, बाकी सभी आइडेंटिटी क्या होती है, नेगेटिव। तो हमें कोस को क्या लिखना पड़ा, माइनस कोस। क्लियर। तो इसी तरह अगर आपका cot 180 plus theta, cos 180 plus theta की मतलब हम थर्ड क्वाड्रेंट में चले गए, थर्ड क्वाड्रेंट में आपका कोट क्या होता है, पॉजिटिव। क्लियर, कोट क्या होता है, पॉजिटिव, तो हमने कोट को ऐसे पॉजिटिव लिख दिया। लेकिन जब माइनस थीटा करेंगे तो हम सेकंड क्वाड्रेंट में चले गए, सेकंड में क्या होता है, साइन और कोसेक होते हैं पॉजिटिव, बाकी सारे नेगेटिव, तो हमें कोट को क्या लिखना पड़ा, कहाँ गया, कोट 180 माइनस थीटा को हमने क्या लिखना पड़ा, minus cot theta. Clear, clear. तो चलिए वो क्वेश्चन करते हैं जो बार बार आपसे एग्जाम में अभी पूछे जा रहे हैं। क्लियर, देखते हैं हम कैसे उन क्वेश्चनों को कुछ ही समय के अंदर कैसे सभी क्वेश्चनों को करते हैं। दस क्वेश्चन लिए हैं मैंने आपके, जो बार बार अभी एग्जाम में आपसे पूछे गए हैं बार बार, क्लियर। तो ये सारे सी एच एस एल एग्जाम से लिए गए क्वेश्चन है जो आपसे पूछे जा रहे हैं, क्लियर। तो पहला क्वेश्चन है आपका साइन 330 डिग्री की वैल्यू क्या होगी। तो एक बात ध्यान देना आप इन सभी क्वेश्चनों के अंदर कि जितनी भी आपको सभी वैल्यूज़ दी गई हैं, लाइक आपको थ्री तीन सौ तीस डिग्री दिया है या फिर 120 या फिर 300 या फिर 240, क्लियर, ये जो सभी एंगल दिए होंगे ये आपके या तो साइक्लिक एंगल से कम दिए होंगे या साइक्लिक एंगल से थोड़ा ज़्यादा दिए होंगे। Cyclic angle like pi 180 degree, 90 degree, 270 degree, 360 degree, clear. तो अब साइन थ्री तीन सौ तीस की बात कर लेते हैं हम। साइन 330 को मैं कैसे लिख सकता हूँ, 360 माइनस 30 डिग्री, क्लियर। और आपको पता है साइन 360 माइनस थीटा किसके बराबर होता है, साइन 360 माइनस थीटा। देखिए यहाँ पे देखिए, ये 360 वाली लाइन होती है आपकी, 360 माइनस थीटा यानी कि हम फोर्थ क्वाड्रेंट में चले गए, फोर्थ क्वाड्रेंट में तो आपका कोस पॉजिटिव होता है, क्लियर। और एंगल क्या है 360, तो आपका जो साइन होगा वो साइन में ही रहेगा, साइन का आपका साइन रहेगा, और जो आपका साइन हो जाएगा यहाँ पे क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि हम फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई कर रहे हैं, क्लियर। तो sine theta theta 30 degree, और आपको पता है sin 30 किसके बराबर होता है, वन बाई टू, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई, माइनस वन बाई टू। अगला क्वेश्चन देखिए, कोट 330 डिग्री, इसको हम क्या लिख सकते हैं, cot 360 minus 30 degree, clear. आपको पता है कि हम फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करेंगे 360 माइनस थर्टी डिग्री, तो जो आपका चेंज होगा, और ये देखिए आपका इवन मल्टीपल है 90 डिग्री का, तो यानी कि आपका जो कोट होगा वो कोट में ही रहेगा, वो चेंज नहीं होगा, क्लियर। और क्या होगा, 30 डिग्री। अब पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा वो कैसे देखेंगे, कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है आपका ये, फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर, 360 माइनस थर्टी कौन से क्वाड्रेंट के अंदर, फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर लाई कर रहा है आपका, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस और सीकेंट ही पॉजिटिव होते हैं, बाकी सारी आइडेंटिटी क्या होती हैं, नेगेटिव, क्लियर। तो आपका कोट थर्टी किसके बराबर होगा, कोट थर्टी होता है आपका रूट थ्री, तो ये हो गया आपका माइनस रूट थ्री के, क्लियर। अब देख लेते हैं सीकेंट 270 डिग्री, क्लियर। तो सीकेंट 270 डिग्री इसको मैं क्या लिख, कैसे लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ 180 प्लस 90 डिग्री, क्लियर। या फिर इसको मैं लिख सकता हूँ 360 माइनस 90 डिग्री, क्लियर, 180 प्लस 90 डिग्री या फिर 360 माइनस 90 डिग्री, क्लियर। तो सीकेंट 180, यहाँ पे देखो एंगल क्या है 180, यानी कि इवन मल्टीपल है 90 का, तो आपका जो सीकेंट का तो सीकेंट ऐसे ही रहेगा, चेंज नहीं होगा। और 180 प्लस थीटा, 180 प्लस थीटा यानी कि हम कौन से क्वाड्रेंट में आ गए, थर्ड क्वाड्रेंट में आ गए। थर्ड क्वाड्रेंट में आपका जो टेंजेंट और कोट ही पॉजिटिव होता है, बाकी सारे क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं। तो ये आपका क्या हो गया, 90 degree, minus 90 degree, clear. और secant nine, cos nine, secant किसके बराबर होता है, वन बाई कोस के। तो इसको मैं लिख सकता हूँ cos 90 degree, one by cos 90 degree. और कोस 90 क्या होता है, जीरो, यानी कि वन बाई जीरो। तो ये वैल्यू आपकी क्या होगी, अनडिफाइन हो गई। इसका आंसर क्या आ गया, अनडिफाइंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका cosec120, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, cosec120 को इसको मैं लिख सकता हूँ 90 plus 30, clear, 90 plus 30। 90 plus 30 का मतलब क्या हुआ, हम कौन से क्वाड्रेंट में आ गए, सेकंड क्वाड्रेंट में। और सेकंड क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव होता है, साइन और कोसेक। तो यानी कि आपका जो कोसेक की वैल्यू रहेगी वो तो पॉजिटिव रहेगी, प्लस अब देखिए यहाँ पर क्या है, 90 डिग्री, तो आपका जो कोसेक किस में चेंज हो जाएगा, आपका किस में चेंज होगा, सीकेंट में। तो इसे लिख सकता हूं मैं सीकेंट 30 डिग्री। और आपको पता है सीकेंट 30 डिग्री किसके बराबर होता है, सीकेंट किसका इनवर्स होता है, कोस का। कोस 30 किसके बराबर होता है, रूट थ्री बाई टू के। तो सीकेंट 30 किसका होगा, रूट थ्री बाई टू का इनवर्स, यानी कि two by root three, clear. Next question देखिए आप, आपका tangent 150 degree, clear. Tangent को मैं कैसे लिख सकता हूँ, 150 डिग्री को मैं लिख सकता हूँ इसको 180 माइनस 30 डिग्री, 180 माइनस 30 डिग्री और 180 माइनस 30, यहाँ पर देखिए आपका 180 ये वाली लाइन आ गई आपकी 180 की, माइनस 30, यानी कि हम किसमें कौन से क्वाड्रेंट में चले गए, सेकंड क्वाड्रेंट में, क्लियर। सेकंड क्वाड्रेंट में आपका कौन पॉजिटिव होता है, साइन और कोसेक, क्लियर। और यहाँ पे देखिए ये क्या है, 90 का इवन मल्टीपल है, यानी कि आपका जो टेंजेंट का तो टेंजेंट ऐसे ही रहेगा, ये चेंज नहीं होगा, क्लियर। और सेकंड क्वाड्रेंट में चले गए तो आपका साइन क्या आ गया, नेगेटिव, तो ये क्या आ गया, टेंजेंट 30। और टेंजेंट 30 क्या होता है, वन बाई रूट थ्री, और साथ में माइनस, तो ये क्या हो गया, minus one by root three. Next है आपका टेंजेंट 300, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, tangent 360 minus 60 degree, clear. अब आपका जो 360 माइनस 60, तो हम फोर्थ क्वाड्रेंट में ही आ गए, और फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका क्या होगा, जो टेंजेंट होगा क्या होता है, नेगेटिव होता है, क्लियर। तो साइन तो आ गया नेगेटिव, प्लस यहाँ पे जो ये क्या है, 90 का इवन मल्टीपल है, यानी कि आपका जो टेंजेंट है वो टेंजेंट ही रहने वाला है, वो चेंज नहीं होगा। और यहाँ पे क्या है, 60 डिग्री, तो 60 डिग्री, क्लियर। टेंजेंट 60 किसके बराबर होता है, रूट थ्री के, और साथ में क्या माइनस, क्लियर। नेक्स्ट है आपका टेंजेंट 240। टेंजेंट 240 को हम कैसे लिख सकते हैं, 180 प्लस 60, 180 प्लस 60। और आपको पता है कि यहाँ पे देखिए ये इवन मल्टीपल हो गया 90 डिग्री का, तो यानी कि आपका जो टेंजेंट का तो टेंजेंट ऐसे ही रहेगा, रहेगा टेंजेंट। और 180 प्लस 60, तो हम कौन से क्वाड्रेंट में आ गए, थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड क्वाड्रेंट में आपका जो टेंजेंट होता है वो पॉजिटिव होता है, क्लियर। तो यानी कि 60 डिग्री, तो ये क्या हो गया, टेंजेंट 60 क्या होता है आपका, रूट three, root three, ये आपका आंसर। कोस 240 डिग्री, कोस 240 डिग्री को मैं क्या कैसे लिख सकता हूँ, cos 270 minus thirty degree, clear, 270 minus thirty degree, clear. और आपका 270 माइनस थर्टी, ये आपका 270 वाली लाइन होगी, ये वाली, यहाँ पे देख लीजिए आप, ये आपकी 270 वाली लाइन होती है। तो 270 माइनस थर्टी यानी कि फिर हम कौन से क्वाड्रेंट में आ गए, थर्ड क्वाड्रेंट में। और थर्ड क्वाड्रेंट में आपका जो कोस होता है वो क्या होता है, नेगेटिव। अब यहाँ पे देखिए ये 90 का इवन मल्टीपल है या ओड, ओड मल्टीपल है, तो आपका कोस किसमें चेंज होगा, साइन में चेंज होगा, क्लियर। और थर्ड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होगा और 30 डिग्री। तो sin 30 किसके बराबर होता है, वन बाई टू के, minus one by two, clear. Next है आपका सीकेंट 225। तो सीकेंट 225 को हम कैसे लिख सकते हैं, सीकेंट इसको हम लिख सकते हैं 180 प्लस 45, क्लियर। तो अगर हम क्वाड्रेंट में देखें 180 प्लस 45 यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करेगा। थर्ड क्वाड्रेंट में आपको पता है कौन पॉजिटिव होता है, टेंजेंट और कॉट। तो और ये इवन मल्टीपल है 90 का, तो आपका सीकेंट का तो सीकेंट ऐसे ही रहेगा, क्लियर। और थर्ड क्वाड्रेंट में चला गया तो नेगेटिव हो गया और 45 डिग्री। सीकेंट 45 किसके बराबर होता है, रूट टू के, और साथ में क्या है माइनस, तो ये आपका हो गया minus root two, clear. Next है आपका cot one three five. Cot one three five को कैसे लिख सकता हूं मैं, 180 eighty minus forty five degree, clear. अब ये देखिए आपका इवन मल्टीपल है, यानी कि आपका कोट का तो कोट ही रहेगा ऐसे ही, सेम एज इट इज़. अब हम क्वाड्रेंट की बात करें तो 180 माइनस फोर्टी फाइव हम कौन से क्वाड्रेंट में चले गए, सेकंड क्वाड्रेंट में। सेकंड क्वाड्रेंट में आपका साइन और कोसेक पॉजिटिव होता है, बाकी सारी आइडेंटिटी नेगेटिव होती है, तो यहाँ पे साइन क्या आएगा, नेगेटिव का, और एंगल क्या है 45 डिग्री, तो ये आपका क्या आ गया माइनस वन, क्लियर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और अभी जो आपका एग्जाम चल रहा है बार बार आपसे पूछे जाएंगे, क्लियर। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके जितने फ्रेंड या फिर आपके जितने रिलेटिव जो कि SSC CGL 2017 exam या फिर अदर्स exams स्टेट लेवल की जिनकी तैयारी करना चाहते हैं तो आप उन्हें हमारे चैनल को रिकमेंड कीजिए, हमारे वीडियोज़ को रिकमेंड कीजिए। तो मिलता हूँ गाइज मैं अगली वीडियो में आपको, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप साइन पंद्रह, साइन पचहत्तर और कोस थर्टी सिक्स, साइन ट्वेंटी टू, इस टाइप की जो वैल्यूज़ होती हैं जो आप याद करते हो डायरेक्टली, इनको भी हम निकालेंगे। इनका आपको कंसेप्ट बताएंगे पूरा कि जब आप कंसेप्ट एक बार पूरा समझ लोगे तो आपको ये वैल्यू याद रखने में ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी, क्लियर। सो नेक्स्ट वीडियो जो इसका पार्ट टू है वो आपका साइन फिफ्टीन, sin18s इस टाइप की जितने भी एंगल्स होते हैं उनकी हम स्पेसिफिक एंगल होते हैं उनकी वैल्यू निकालेंगे। तो मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you for watching video.